छत्तीसगढ़ में जो है आरक्षण पेज नए सत्र में भी सेंटर फॉर बेसिक साइंस में प्रवेश जो है रुके। तो बहुत से भर्ती परीक्षा, बहुत से एडमिशन के प्रोसेस पूरे आरक्षण मामले की वजह से काफ़ी ज़्यादा स्थिति जो है गंभीर हो रहा है। और आप सभी को बताना चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ में लगातार आरक्षण का विवाद बढ़ता जा रहा है और छत्तीसगढ़ में आरक्षण विवाद छिहत्तर परसेंट आरक्षण जो है रद्द होगा और पचास परसेंट लागू होगा आरक्षण। तो क्या कुछ अपडेट्स है, क्या कुछ प्रेस विज्ञापित हुआ है, क्या कुछ नोटिफिकेशन निकल कर आया है, फिर से एक नई आरक्षण मामले में आप सभी को मैं बताता हूं, ताकि आपको आरक्षण मामले में जितने भी परेशानी हो रही आपको सही जानकारी मिल पाए। तो आप लोग देख सकते हैं आरक्षण पेज, नए सत्र में भी सेंटर फॉर बेसिक साइंस में प्रवेश जो है रुके। आरक्षण विवाद जो है ख़त्म होने का नाम नहीं हो रहा है और इसका असर जो है अब भी देखने को मिल रहा है। अब कॉलेजों में जो है इस साल होने वाले नए एडमिशन पर भी हो रहा है आरक्षण विवाद की वजह से। पिछले साल इंजीनियरिंग, पॉलिटेक्निक समेत कई कोर्स की बड़ी संख्या में सीटें इसी विवाद की वजह से जो है खाली रह गई थी, जिनमें पूरे सीटें जो है भरा नहीं था। लेकिन इस साल इस साल आपको बताना चाहता हूँ कि अब सेंटर फॉर बेसिक साइंस यानी कि सीबीएस में होने वाले नए प्रवेश को लेकर भी संशय की स्थिति जो है बन गई है। यह सेंटर पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय जो है कैंपस में स्थित है। छत्तीसगढ़ में एकमात्र विश्वविद्यालय है जहां इस कोर्स की पढ़ाई जो है हो रही है। यहाँ सीटों का आवंटन आरक्षण के अनुसार ही होता है। देखिए, हर एक में कॉलेज हो, कोई किसी भी चीज़ में हो, चाहे वैकेंसी हो, सभी में जो है आरक्षण के हिसाब से ही सीटें जो है अलॉटमेंट होता है। लेकिन अभी आरक्षण विवाद के कारण एडमिशन नहीं हो पा रहा है। आरक्षण का विवाद नहीं सुलझा तो सीबीएस के साथ ही बाकी कॉलेजों में भी नए प्रवेश रुक जाएंगे। देखिए, आरक्षण जब छिहत्तर परसेंट आरक्षण, देखिए फिफ्टी परसेंट आरक्षण था, बिल्कुल सही था, लेकिन जब छिहत्तर परसेंट जब आरक्षण हुआ उसके वजह से, जब क्योंकि छिहत्तर परसेंट आरक्षण ना ही नौवीं अनुसूची में शामिल हो सकता है, तो नौवीं अनुसूची में जब शामिल ही नहीं होगा तो किसी भी तरह से लागू नहीं हो पाए जा नहीं हो पाएगा। करीब सात साल पहले रविशंकर विश्वविद्यालय में यह सेंटर शुरू किया गया था। इसमें बारहवीं के नंबरों के आधार पर जो है छात्रों को फर्स्ट ईयर में दाखिला दिया जाता है। यहाँ मैथ्स और बायो की बायो ग्रुप की बीस बीस सीटें हैं। हर साल यहाँ एडमिशन के लिए होने वाली प्रवेश परीक्षा में हज़ार से ज़्यादा आवेदन जमा होते हैं। आमतौर पर मई के आखिरी हफ्ते या जून के पहले हफ्ते में प्रवेश परीक्षा होती है, लेकिन इस साल अभी तक कोई सूचना जारी नहीं की गई है। तो इसका सीधा सीधा असर और सीधा इसका डिसएडवांटेज स्टूडेंट को ही मिलने वाला है। और हर महीने जो है पाँच हज़ार की scholarship. Centre for basic science राज्य के संस्थानों में अनोखा संस्थान है। यहाँ एडमिशन लेने वाले सभी छात्रों को पढ़ने के लिए हर महीने पाँच हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप दी जाती है। यानी कि आप सोच सकते हैं कि इतना अच्छा मुझे नहीं लगता कि छत्तीसगढ़ में कोई कॉलेज होगा जहां आप पढ़ रहे हैं वहां पर आपको बेस्ट एजुकेशन, बेस्ट शिक्षा दिए जा रही है, अच्छे से पढ़ाई, अच्छे से पढ़ा रहे हैं, लेकिन इसके साथ ही आपको हर एक महीने जो है पाँच हज़ार की स्कॉलरशिप दी जाती हो इसमें, लेकिन हर साल आपको पाँच हज़ार की स्कॉलरशिप दी जाएगी। इसमें कहा गया है कि M B B S P G को छोड़कर इस तरह का कोर्स कहीं भी नहीं है जहां छात्रों को पढ़ाई के लिए रकम दी जाती है, कोई भी नहीं है। ये पहली दफ़ा है जिसमें आप बी एस में देखने को मिल रहा है जहां छात्रों को पढ़ाई के लिए रकम दी जाती है। गौरतलब है कि रविशंकर विश्वविद्यालय की सी बी एस सेंटर में पंचवर्षीय इंटीग्रेटेड कोर्स है। बारहवीं साइंस के पास स्टूडेंट्स यहाँ प्रवेश ले सकते हैं। एक बार प्रवेश लेने के बाद छात्र पीजी तक ही पढ़ाई कर सकते हैं। तीन साल की पढ़ाई पर ग्रेजुएशन और पाँच साल की पढ़ाई पर एमएससी की डिग्री मिलेगी। प्रवेश परीक्षा के बाद कैटेगरी वाइज प्रवेश लिस्ट जो है जारी होती है। जाहिर सी बात है कि कैटेगरी वाइज ही लिस्ट जो है जारी होती है। एंट्रेंस एग्ज़ाम्स के लिए नहीं मिले प्रस्ताव। पिछले साल का आरक्षण विवाद का असर इस बार भी है। नए सत्र में दाखिले के लिए हर साल व्यापम से कैलेंडर जारी होता है। इसमें pre engineering test PT, pre polytechnic test PPT, pre pharmacy test PPHT और बीएड प्रवेश परीक्षा समेत अन्य जानकारी दी जाती है। बताया जा रहा है कि इसके आवेदन कब से भरे जाएंगे और परीक्षा कब होगी यह तय नहीं है। आमतौर पर प्रवेश परीक्षा अप्रैल के आखिरी हफ्ते या मई के पहले सप्ताह से शुरू होती है। इसके लिए व्यापम से फरवरी मार्च में कैलेंडर जारी कर दिए जाते हैं, लेकिन इस बार जो है कैलेंडर को लेकर भी संशय है। तो ये आरक्षण मामले में जो है नई स्थिति, आरक्षण के वजह से, आरक्षण विवाद की वजह से काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें, काफ़ी ज़्यादा परेशानी जो है स्टूडेंट को ही हो, हो रहा है। और एक के बाद एक जो है छत्तीसगढ़ में आरक्षण मामले में नए नए विवाद जो है खड़ा हो रहा है। और जिसमें जो भी स्टूडेंट जिसको इस कोर्स के बारे में अगर पता नहीं है बीएस के बारे में, तो आप जो है एडमिशन ले सकते हैं। साइंस वाले स्टूडेंट ही इसमें एडमिशन ले सकते हैं, चाहे आप मैथ्स वाले स्टूडेंट हो, चाहे आप जो है बायो वाले ग्रुप, बायो वाले स्टूडेंट हो। बीस बीस सीटें यानी कुल टोटल जो है सीटों की बात करें, सीटों की संख्या तो चालीस सीट है। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण ये बात है कि आपको पाँच हज़ार रुपये की सैलरी, सैलरी नहीं, पाँच हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप आपको हर एक महीने जो है दिया जाएगा। यानी कि आपको कुल टोटल जो है एक साल में साठ हज़ार रुपये खुद कॉलेज की तरफ से आपको जो है हर एक महीने स्कॉलरशिप मिलेगा। तो आने वाले समय में जो है आरक्षण मामले में नई अपडेट्स निकल कर आ जाएगा। और अगले महीने जो है मार्च में आरक्षण मामले में जो है सुप्रीम कोर्ट में जो याचिका दायर है, सुप्रीम कोर्ट में जो याचिका दर्ज है, उसी के अनुसार जो है मार्च महीने में जो है आरक्षण मामले में कोई भी जो जानकारी है कि छिहत्तर परसेंट आरक्षण होगा कि अंठावन परसेंट आरक्षण होगा कि बहत्तर परसेंट आरक्षण होगा कि पचास परसेंट आरक्षण होगा, इस पर जो भी संशय की स्थिति है वो जब सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कोई भी दिशा निर्देश निकल कर आएगा तो अवश्य रूप से यह सभी जानकारी जो है मिल पाएगा। बस इसी तरह से अच्छे से तैयारी करते रहिए, अच्छे से मेहनत करते रहिए।
आपका सिलेक्शन जो है डेफिनेटली अवश्य रूप से हो पाएगा। तो बहुत ही अच्छा कोर्स है और ये बिल्कुल नया कोर्स है और छत्तीसगढ़ में इसके और कहीं भी कोई भी सेंटर नहीं है। ये सिर्फ पंडित रविशंकर विश्वविद्यालय में ये सेंटर है और पहली बार ये कोर्स है और छत्तीसगढ़ में किसी भी कॉलेज में ऐसी कोर्स जो है बिल्कुल नहीं होता, एकदम बिल्कुल यूनिक कोर्स है, बहुत ही अच्छा कोर्स है। तो इसमें आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। और कोई भी नई अपडेट्स आएगा आरक्षण मामले में कि क्या स्थिति बन रहा है, मैं आगे भी आपको अवगत कराऊंगा, आगे भी आप लोगों को बताऊंगा। तो इसके लिए आप जो है नोटिफिकेशन को ऑन करके रख लीजिए ताकि जब भी कोई भी अपडेट्स आएगा आप तक वो अपडेट्स, आप तक वो जानकारी जो है सबसे पहले जो है मिल पाएगा। तो इसी तरह से नई नई गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज के से रिलेटेड वीडियोस की जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना एंड वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, अपना ख्याल रखें, तैयारी कीजिए और जल्द ही छत्तीसगढ़ में vyapam में जो है पीपीएचटी को लेकर, पीएटी को लेकर, पीईटी को लेकर जो है vyapam के द्वारा कैलेंडर जारी कर दिया जाएगा, जो आपके पीपीएचटी का होगा, इंजीनियरिंग का, फार्मेसी का, पॉलिटेक्निक का, बीएड का, एग्रीकल्चर का, सभी का एग्ज़ाम जो है लगभग मई महीने में होता है। तो इसके लिए भी नई अपडेट जो है निकल कर आ जाएगा, जिसमें आप लोग आसानी से जो है आवेदन कर पाएंगे। तो एक के बाद एक जो है आप लोगों को अपडेट्स, एक के बाद एक आप लोगों के लिए जानकारी निकल कर, सूचना निकल कर आ रहे हैं। बस तैयारी करना शुरू कर दो, तैयारी करोगे तो आपका सिलेक्शन डेफिनेटली हो पाएगा। और एक एंट्रेंस एग्ज़ाम्स के लिए कोई भी प्रस्ताव जो है बिल्कुल भी अभी तक नहीं मिले हैं कि आखिरकार कब जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम जो है आपके होंगे। तो इसके लिए भी जल्द ही एंट्रेंस एग्ज़ाम्स के लिए भी नोटिफिकेशन आने के आसार जो है नज़र आ रहा है।